नमस्कार नीसुपर भारत में आप सभी का स्वागत हैं आई अब डालते हैं हिमाज रिप्रदेश की तमाम खास खबरों पर एक नजर ओफलाइन पढ़ाई से पूरी की जारही नुकसान की भरपाई जिहां पूरी जानकरी आपके साथ सांचा करेंगे कोविड के कारण अनात हुए बच्चों का बना हिमकियर कार्ड हिमकियर कार्ड उन बच्चों का बनाया जा रहा है जो कोविड के कारण अपने मादा पिता को खूच गहीं ये भी पूरी जानकरी आपके साथ सांचा करेंगे सेनिक आशीश को मिला सेना मेडल क्यों सेना मेडल दिया गया है ये भी पूरी जान करिया आपके साथ सांच करेंगे आईए अब जानते हैं सारे खबरें बिस्तार से उपमंडर नदाउन के रंगस गाम की निवासी भारती सेना में से बरत सिपाही आशीश ठागर को सेना मेडल से नवाजा गया है बीते सब्ता सेना की कारेकरम की दारान लेफ्रिनेंट जनरल अमर दीब सिंग भिंडर ने बहादरी आवम अदमी साहस के लिए उन्हें सेना मेडल से लंकरित किया 23 जून 2020 को जम्मो कश्मीर के गाउं में तलाश अभियान के दारान आदंक बादियों ने सैने बल पर अंधाधून फाइरिंग की थी उसी समय आशीश ठागर ने भूत पूर्व साहस का परिचे देते हुए मोठ भेड में एक आतंकी को मार गिराया था आफलाइन पढ़ाई से पूरी की ज़ा रही नुकसान की भरपाई जिहां आपको बता दे कि स्कूल खुलने के बाद अब ब्यावस्था धीरे धीरे जहां वो पट्री पर लौटते लगी है कोविडियमों की तहत बच्चे पूरी उत्सा के साथ स्कूलों में पहुंच रहे हैं कोरोना काल में पढ़ाई में पिछडे बच्चों के सिक्षा स्तर को सुधारने के लिए ध्यापक भी कोई कसर नहीं छोड़ रहे स्कूलों में बिद्यार थी हूँ कि उपस्तिती बड़ी है स्कूल खूलते ही जिला के बच्चों की जहां 30 प्रतिशत उपस्ति थी तो बहीं अब 90 प्रतिशत पहुंच गए है स्कूलों में ऑफलाइन का परिक्षाए होने से बच्चों में खूब उत्सा देखा जा रहा है बच्चों का कहना है कि कोरूना काल में ऑनलाइन पढ़ाई से उन्हें काफी नुकसान हुआ है अब ऑफलाइन पढ़ाई से इसकी भरवाई हो रही है मुख्य मंत्री ने नालागड विथान सबक्षेतर में 225 करोड रुपए की लागट की बावन विकास आत्मक परियुजनों की कि ये लोकारपन और शिलने आसे आपको बतादे की अंध्रूला में अध्यागीक प्रशीक्षिन संस्थान खोलने और से इसकी नालागड को 220 की नागरिक अस्पताल में स्तरूनत करने की मुख्य मंत्री घोषना जुकर चुके है उन्होंने आज सोलन जिला की नालगड विथस्वक्षित्र के एक दिपसी दोरे के दोरान इगोषना की है पंजहडा में 225 करूर रुपे की लागत की 52 विकास आत्मक परियुजनाओं की उन्होंने लोकारपन और शिलने नास की इसके उपरांत पंजहडा के शोभा माजरा में एक जनसभा को सम्भूजित करते हुए मुख्य मंत्री ने रामशहर में खनविकास अधिकारी कारया ले खोले कंड़ा खार चायल मार्क पर साधुपुल के समीब खोए सड़क हाथ से वे निजी बस के चालक समय चार लोगों की मौत होगे जबकी दो गंभीर खायल होगे एक महिला को चोड़ नहीं आई है घटना शनिबार सुभा करीब दस बजे की बताई जा रही है आपको बता दे कि सोलन से साधुपुल जा रही निजी बस साधुपुल से दो मोड पहले जानक सड़क से नीज़े करीब 250 मेटर गहरी खाय में जागिरी जानकारे के मताविक बसमे चालक परी चालक समेट को लिस साथ लोग सबार थे इस्थानी लोगों ने इसकी सूचना प्रशाशन को दी जिसके बाद प्रशाशन की टीम ने मौके पर पहुंचकर बचाबकारे शुरू कर दिया घायलों को कड़ा घाट अस्पता लाया गया जहां से उन्हें प्राथमी कपचार के बाद आईजी एंसी शिमला रैफर कर दिया गया वहीं पुलिस ने मामला दर्च कर हादसे के काणों की जांच शुरू कर दी है आटल टरनल रोतांग के नॉर्थ पोर्टल में वर्फ की आकरेतियां देकर सैलानी हुए गदगद आपको बता दे कि हिमाचर प्रदेश के जिनजादी जिला लहालस पिती में अटल टरनल रोतांग की नॉर्थ पोर्टल से तक गुफा होटल में शनिबार को क्राफ्ट मेले का आयोजन किया गया लाहॉल स्पिती जिला प्रशाशन और अस्थानी पंचायती उबाओं के सायोग से आयोजन किया गया मेले में कोकसर पंचायती उबाओं ने बरफ पर बिभिन प्रकार की कलाकरितियां के रिए और जिससे लोगों और सलानियों ने खूब पसंद भी किया इसमें बिरोत कुमार की टीम ने बरफ पर ड्रैगन की आकरिती बना कर पहला स्थान पर आप किया दूसरे स्थान के गरबात करें तो दूसरे स्थान पर सुनील की टीम रही सेलानियों ने बरप से बनी आकरितियों को खूब पसंद भी किया कोविट के कारण अनाथ हुए बच्चों का बना हिमकेर कार्ड जिया आपको बता दे कि हरूली बिधनसवाक शेतर के तैद कोविट के कारण अनाथ हुए लोहर बडेडा के आरियन और सुमनफरीत का हिमकेर कार्ड बना दिया गिया है इस बारे में जानकारी देते हुए उपयुक्त उना रागव शर्वा ने बताया कि इन बच्चों की माता का कोविट की चपेट में आने से देहांत हो गया और ये बच्चे पहले ही अपने पिता को खिर्दे घात की कारण खो चुके हैं उन्होंने बताया कि माता पिता की मृत्यू की पश्चात इनके करीबी कर्मी देवी दोरा बच्चों की देखवाल की जा रही है उन्होंने बताया कि महिला एपमबाल विकास विभाग द्वारा कर्मी देवी को इन बच्चों के पालन पोशन के लिए 2500 यानि की 25-2500 रुपए सहायता राशी प्रदान की जा रही है चटे राशी वितायोग के अध्यक्षर सत्पाल सिंग सत्ती नहीं उन्ना बिसंसुब अक्षेतर के रकड में मुख्यमंत्री ग्रहिणी सुविधा योजना के तहित 9 पंचायतों में 30 लाभार्थियों को निशुल्क गैस कनेक्शन बितृत कि उन्होंने कहा कि पात्र परिव सत्पाल सिंग सत्ती ने कहा कि निशुल्क गैस कनेक्शन मिलने से महिला असरशक्तिकरण को एक निया आया मिला है और इसे परवन स्रंक्षन में भी मदद मिली है भारती क्रिशियन संथान परिशित की तेरा अन्भी वारशिक बैठेक नहीं दिली में केंदरी क्रिशी एबम की सान कल्यान मंत्री नरेंदर सिंग तोमर के धिक्षा में संपन हुई बैठेक में हिमाजरी प्रदेश से क्रेशी मंत्री विरेंदर कंबर और क्रेशी निदेशक नरेंदर कुमार धिमान ने इसमें भाग लिया इस अब सिर्फ क्रिशी मंत्री ने प्रदेश के क्रिशी की संबंधित मुद्दों पर चर्चा करते हुए प्रदेश में पोटेटो सिस्ट निमुटर की समस्या को केंद्री मंत्री के समक्ष रखते हुए उन्हें कहा कि राजी में आलू आये का मुख्य साधन है और लगबग 15,100 हेक्टियर क्षेतर में आलू का उत्पादन किया जाता है जिसके लिए लगबग 3,000,000,000 क्विंटल बीज आलू के प्रमानित बीज की आवशिक्ता प्रतिवर्श होती है प्रदेश में क्रेशी विभाग द्वारा आलू विकास केंदरों पर लगबग 55,000 हेक्टियर क्षेतर में फाउंडेशन बीज आलू का उत्पादन किया जाता है जिसे किसानों की आर्थिकी को बहुत नुक्सान हुआ है तीन अप्रैल को उना में होगा जन्मंच सर्वीन चौथरी होंगी मुख्यते थी जिहां उना विथांसवक श्रेतर में इस बार जन्मंच का आयोजन तीन अप्रैल 2020 को किया जोएगा जिसके अध्यक्षता सामाजिक न्याई अभम अधिकारितम मंत्री सर्वीन चौथरी करेंगी ये जन्मंच की आयोजन से संबदी तैयारियों पर बुलाएगी बैठक में अतरिक तुपाइक डॉक्टर अमित कुमार शर्मा ने दी एडिसी ने बैठक में कहा कि इस बार जन्मंच कारिक्रम का आयोजन डिफेंस अकैडमी उना नस्दीक आर्टियो कारियाले मैदान में किया जाएगा जिसमें नगर परिशदूना के सभी 11 बार्डों के सासाथ ग्राम पंचायत अर्नियाला अपर और लोवर रामपुर महालत और टबबा पंचायतों के लिए रखा गिया है हिमाची प्रदेश में इस बर्ष 2000 किलोमीटर सडकों की टॉरिंग होगी प्रदेश सरकार के निर्देश पर लोक निर्माण विभाग ने टॉरिंग का लक्षेन रधारित किया है अगस्तक क्षाते ग्रस्त सडकों को ठीकिया जोना है सरकार ने टेंडर करने के भी आदेश जारी कर दी है जूनियर इंजिनियर से लेकर अधिशाशी अभियंतिय टॉरिंग के समय फिल्ड में तैनात होंगे टॉरिंग में गड़वड़ी पाये जाने पर ठेकेदार और अधिकारियों के खिलाफ कारवाई होगी आपको बता दे कि हिमाजिन में बारिश और वरफवारी के चलते लोक निर्माण विभागों 156 करोड का नुकसान हुआ है पत्थर और मलबा आने से की सडके बो भी तूट चुकी है फिलहाल के लिए बस इतना ही और बड़ी खबरों के लिए बने रहे न्यू सुपर भारत के साथ